Hello दोस्तो, Gates Smashers में आपका स्वागत है DSSSB की इस सीरीज में नेक्स्ट वीडियो है Operating System से Related और इस वीडियो में हम Operating System से Related सारे Important Points इसे करने जा रहे हैं जो आपको बहुत ज़दा Help करेंगे Exam की Preparation में तो इसलिए इस वीडियो को बिलकुल Last सक देखें और जितने भी Important Points में यहाँ पर आपको बताऊंगा वो सारे Points आप Note कर लेना तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर Slabers से Related तो Slabers जो है DSSSB का TGT और PGT के लिए हमारे पास Slabers है Operating System का यह सारा जिसमें सबसे पहले आता है Introduction का Part Introduction में मतलब Types of Operating System है Batch Operating System, Multi-Program Real-Time, Multi-Tasking Operating System है उसके बारे में आपको Theory Questions आ सकते हैं System Calls क्या होती है Fox System Calls जो सबसे ज़्यादा Important है और काफी बार एक्जाम के अंदर पूचा जाता है Fox System Calls से Related Device Drivers क्या होते हैं Kernels, Monolithic Kernels, Micro Kernels क्या होते हैं और इसके इलावा आपको Basic Windows, Linux इनके बीच में Difference भी पता होने चाहिए Then Process Management Process Management में हमारे पास आता है Next की like Operating System की क्या-क्या Functionalities है Process क्या होता है, Program क्या होता है और Process की States ये बहुत Important Point है क्योंकि इसके उपर जो Theory Questions बहुत बार आते हैं Process की States के उपर और इसके उपर already मैंने वीडियो बनाई हुए Even बहुत सारे Topics है जिनके उपर already वीडियो बनी हुई है और उसका Link Description Box में आपको दिया हुए लेकिन ऐसा नहीं कि आपको सारी वीडियो क्योंकि ये सारी वीडियो जो है वो Gate और Net के परड़ वीडियो से भी बनी हुई है तो इसलिए आपको Level जो है क्योंकि बहुत सारी स्टूडेंट्स पूछते हैं सबसे पहले कि सरा में किस Level तक करना है मतलब मुझे Level बहुत ज़्यादा High रखना है बहुत ज़्यादा Low रखना है और कई बार Previous Year के Questions जो है मतलब Gate या Net के Previous Year के Questions भी कई बार वो उठा के सीधर डाल देते हैं इन exams के अंदर तो आपको Level जो है अपना Every रखना है और कौन-कौन से Topic करने है क्योंकि Operating System अगर आप चेक करो ना यह Slables तो बहुत जगा Available होता है लेकिन Operating System के Slables में अगर आप देखो तो आपको बहुत ज़ादा टाइम लगेगा इसको Complete करने में तो इस वीडियो में मैं आपको सारे Important Point वही बताने जा रहा हूँ कि आपको यह वाले Important Point है जो आपको Mandatory है मतलब यह Topic आपको करके ही जाने है और कौन से इस Topic है जिनको आप छोड़ भी सकते है तो यहाँ पर Next आता है हमारे पास PCB Process State के बाद PCB that is Process Control Block इसके उपर भी आपके Theory Question यह पहले जो दोनो Topic है Totally Theory Questions इसके उपर पॉसिवल है Then Scheduling यह जो है वो पूरा Topic ही बहुत Important है क्योंकि इसके अंदर आते है Numericals और Numericals कहीं न कहीं Students को तंक करते हैं क्योंकि वहाँ पर obviously मेरे को Concept लगाके Question को Solve करना है तो इसके उपर Scheduling में Preemptive और Non-Premptive जो दो Methods है उनके अंदर like FCFS है Round Robin है, Shortest Job है, Priority है इनके उपर Questions जो है वो बहुत बार आते हैं और अगर लास्ट टाइम की बात करूँ तो there are 13 to 14 questions मतलब there were 13 to 14 questions asked from the operating system मतलब out of 100 आप कह सकते हो कि 13 से 14 नंबर का paper तो सिरफ operating system में आये हुआ है और इस topic में से 2 questions आये हुआ है एक Round Robin के उपर और एक और Scheduling Method के उपर तो यहाँ पर Scheduling जो है वो numerical portion है तो इसलिए यह important है और यह सारा का सारा मैंने cover किया हुआ है with examples पूरा की पूरी वीडियो में with example आपको explain किया हुआ है preemptive क्या है, non-preemptive क्या है preemptive से हम कैसे solve करते है numerical को non-preemptive से हम कैसे solve करते है then आते synchronization का topic synchronization जो है उसमें हमारे पास again वैसे तो इसमें numerical भी possible है लेकिन यहाँ पर आपके D.S.S.B. के exam में theory questions आने के ज़्यादा chances रहते है synchronization में like critical section क्या है race condition क्या होती है semaphores क्या होते है binary semaphore है इसके बारे में आपसे पूछा जा सकता है IPC, Interprocess Communication, Shared Memory क्या होता है या फिर इसके लाब आप pipe का method क्या है तो यह जो है वो basic question इसमें semaphore को मैं सबसे ज़्यादा priority दूँगा क्यूंकि semaphore में binary semaphore या counting semaphore के उपर questions ज़्यादा आते है और आपको बिल्कुल basic level का ही यहाँ पे करना है कि इनकी methodology क्या है मतलब critical section होता है critical section क्या है synchronization का purpose क्या है semaphore का यहाँ पे use क्या है यह सारे के सारे points आपको clear होने चाहिए then deadlock deadlock again important है deadlock में आपके bankers algorithm जो सबसे ज़्यादा important है avoidance and prevention मतलब हमारे पास avoidance and prevention prevention method क्या है avoidance method क्या है इसके उपर भी question आ सकता है और जितनी भी deadlock से related theory questions है कि like deadlock क्यों वाकर होता है कौन-कौन सी four conditions है necessary conditions क्या है और even इसके उपर कई बर numerical भी आते है और आपको किस type के questions करने किस type के numerical करने है इसके उपर मैं आपको बता दू जैसे मैंने DBMS में 50 questions की आपको एक PDF दे थी ऐसी मैं यहाँ पर operating system की भी PDF आपको provide कर रहा हूँ description box में उसका link दिया हुआ है जिसके अंदर सारे के सारे questions इनी topics के उपर based है और previous years में क्या आया हुआ है उसको पूरा analyze करके ही मैं इन questions को लेके आया हूँ तो वो questions तो आपको करने ही है लेकिन उनसे similar questions जो है मिलते जुलते questions आपको और भी करने पड़ेंगे लेकिन आपको एक जो एक तरह से push मिलेगा कि हाँ मिलको यह 30-40 questions जो भी आपको PDF में मिलेंगे वो तो at least करने ही है जिससे आपको इन पूरे points को पूरे concept की आपको knowledge भी हो जाएगी और कैसे solve करने question यह भी पता लग जाएगा then memory management memory management वैसे तो बहुत बड़ा unit है क्योंकि इसके अंदर paging, segmentation page replacement है बहुत सारे topics आते हैं लेकिन जो important topic हैं DSSSB में वो है सबसे पहले fragmentation जिसके अंदर internal fragmentation external fragmentation क्या है कैसे हम इसको remove करते है fragmentation को उसके अंदर आ जाता है फिर paging का concept, compaction का concept तो paging वगएरा आपको बहुत ज़्यादा high level की करने की जूरत नहीं है लेकिन आपको पता होना चाहिए paging क्या है segmentation क्या है और allocation method मतलब हम allocate कैसे करते है quantity के इस allocation क्या है हमारे पास special locality, locality of reference क्या होता है इनके उपर जो है आपको points जो है वो theory questions जो है वो पूछे जा सकते है और ऐसी mapping, virtual memory क्या है virtual memory का concept क्या होता है page replacement जो है वो हम कैसे करते है fcfs है, optimal page replacement है उनके उपर numerical आ सकते है लेकिन ये सारे जो है वो कही न कही theoretical questions जो है यहाँ पे पूछे जा सकते है और इनके इलावा पे आपको छोड़ा सा point यहाँ पे introduction में और बता दू introduction में इसके इलावा like आपको basic functionality पता होने चाहिए spooling वगेरा क्या है booting क्या होती है operating system को like हम जब हम boot करते है तो वो कौन सी memory में जाता है जब हम boot नहीं कर रहे है जब हमारा system off है तो वो कौन सी memory में होता है यह जो है न छोट-छोटे points आपको यहाँ पे पूछे जा सकते हैं DTSB के exam में then आता है हमारे पास last topic file management file management जो है file management में हमारे पास आता है directory का structure जैसे file system है यह भी operating system के एक functionality है हर एक operating system में file system का जो है वो module होता है जैसे अगर हम बात करें Windows की तो उसमें NTFS file system है Unix यह Linux की बात करें तो NFS file system है ZFS file system है तो इन file systems का basic name क्या है इनकी functionality क्या है बस आपको इतना ही यहाँ पे याद होना चाहिए और file allocation important है contiguous क्या है non-contiguous मतलब indexed क्या है linked allocation क्या है इसके बारे में आपको पता होना चाहिए तो file system में यही आपके important points है तो इन सारे points को आप note कर लीजिए और इनी के उपर आपको questions जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा try करने है even आपको जो start है start कहीं न कहीं हर एक student को चाहिए कि हमें कोई न कोई start करवा दे एक उपर से guidance जो है हमें मिलनी चाहिए तो वो guidance मैं यहाँ पे इन सारे points में आपको लेके आ रहा हूँ और जितने भी questions है उन सारे questions को solve करने अच्छे से और उससे similar questions को भी आपको try करने Thank you